नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ड्रोन को कैसे फ्लाई करते हैं, यानी कि ड्रोन को कैसे उड़ाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरे पास एक ड्रोन है, फ़िलहाल छोटा ड्रोन है ये वाला, और ये फ़िलहाल ऑन है भी। इसे हम आपको लाइव उड़ाकर बताएंगे कि ड्रोन को कैसे उड़ाते हैं। यहाँ पर मेरे पास इसका इधर रिमोट कंट्रोलर, इसका रिमोट है इस ड्रोन का, और ये है हमारा ड्रोन। ड्रोन अभी ऑन है बट रिमोट ऑफ है, क्योंकि सबसे पहले मैं आप लोगों को समझा दूंगा कि कैसे इसे उड़ाया जाता है, कैसे फ्लाई किया जाता है। सारी बटन्स को पहले हम लोग देखेंगे कि किस बटन से क्या होता है, उसके बाद देखेंगे कि रिमो ये हमारा ड्रोन है, इसे उड़ाते कैसे हैं। ठीक, तो सबसे पहले तो ये है हमारा ड्रोन, सॉरी रिमोट, और इधर है हमारा ड्रोन। ड्रोन को हम थोड़ा आगे कर देते हैं, और इधर है हमारा रिमोट। ठीक, इस रिमोट पर आपको देखिए ऊपर की तरफ दो एंटीना मिल जाएंगे। लगभग लगभग सभी ड्रोन के जो भी रिमोट होते हैं सभी में आपको ये एंटीना मिल जाते हैं। सबसे पहले हमें इन एंटीना को खड़ा कर लेना है। खड़ा करने के बाद अब आपको यहाँ पर इधर मिल जाता है एक थ्रोटल, और इधर भी एक आपको घुमाने वाला जॉयस्टिक मिल जाता है। दोनों तरफ ये जॉयस्टिक हैं। जो इधर का ये जॉयस्टिक है आपके लेफ़्ट वाला जॉयस्टिक, इसे हम लोग बोलते हैं थ्रोटल, समझे, थ्रोटल बोलते हैं इसे। और इससे क्या होता है, इससे जैसे हम लोग अभी अपना ड्रोन उड़ाएंगे तो जैसे हमारा ड्रोन अभी रखा हुआ है, इसको ऊपर ले जाना है ऊपर की तरफ, तो उसके लिए हम यूज करते हैं थ्रोटल का। इसे हम जब ऊपर की तरफ करेंगे तो हमारा ड्रोन है वो ऊपर की तरफ जाने लगेगा, और जब हम इस थ्रोटल को नीचे की तरफ पुल करेंगे, इसे नीचे की तरफ, तो हमारा ड्रोन जो है नीचे की तरफ आने लगेगा। और राइट साइड में भी सेम इसी तरह से आपको एक जॉयस्टिक मिलती है, ये भी चारों तरफ घूमती है, ये भी चारों तरफ घूमती है। ठीक, तो यहाँ पर इसका क्या काम होता है ये देखिए, जैसे मान लीजिए ये वाला है थ्रोटल, इसका प्रयोग हम ऊपर और नीचे ले जाने के लिए करते हैं, और इसे हम आगे ले जाने के लिए पीछे, लेफ़्ट, राइट और लेफ़्ट, इसके लिए इसका हम प्रयोग करते हैं। अब मान लीजिए ये ड्रोन है, इसे हमने मान लीजिए रिमोट से कनेक्ट कर दिया। कनेक्ट करने के बाद इसे ऊपर ले जाना है तो हम इसका इसे ऊपर की ओर पुल करेंगे, नीचे लाना है तो नीचे की ओर पुल करेंगे। और साथ ही साथ अगर हमें ये ऐसे उड़ रहा है, मान लीजिए हमें इसको आगे की साइड ले जाना है तो इसे हमें आगे करना पड़ेगा, आगे की तरफ। और अगर पीछे लाना है तो इसे हम लेफ़्ट वा, राइट वाले को पीछे की तरफ करेंगे तो ये पीछे आएगा। और अगर हमें इसे इधर लेके जाना है इस साइड में, तो हम इसे इस साइड में करेंगे, इस साइड में करेंगे तो ये इधर जाएगा, और इस साइड में करेंगे तो ये इधर जाएगा। समझ गए होंगे आप लोग। अब पहले चीज़ आपको ध्यान देना है कि आपको आपने अपने ड्रोन को रखा कैसे है। ये नहीं है कि आप ड्रोन उड़ा रहे हैं कैसे भी, आपका ड्रोन ऐसे रख उठा है तब भी आप इसे अपनी तरफ बोलेंगे तो ये अपनी तरफ आएगा, ऐसे रखें आप तब भी अगर अपनी तरफ खींचेंगे तो आपकी तरफ ही आएगा। ये बहुत ही गलत फहमी है, बहुत ही बड़ी गलत फहमी है। देखिए, अगर आपने अपने ड्रोन का हेड एंटीना के हेड के सामने किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर दो लाइट ब्लिंक हो रही है, आप देख पा रहे होंगे, तो यानी कि इधर देखिए, इधर लाइट नहीं ब्लिंक हो रही है और इधर लाइट ब्लिंक हो रही है, और ठीक ही इधर सामने की तरफ कैमरा है। कोई भी ड्रोन होगा उसमें जो कैमरा होता है वो सामने की तरफ होता है। यहाँ पर भी आप सामने की तरफ कैमरा है देख पा रहे होंगे।
जैसे कि साम अगर आपको रखना है जब अपना ड्रोन को, तो ड्रोन को उसी तरफ रखना है, उसका कैमरा उसी साइड करना है जिस साइड आपका जो रिमोट का एंटीना है वो है। अगर आपका रिमोट का एंटीना और कैमरा एक साइड रहेगा तभी आप जब आगे की तरफ करेंगे तो आगे जाएगा, पीछे की तरफ करेंगे तो पीछे आएगा, लेफ़्ट करेंगे तो लेफ़्ट जाएगा और राइट करेंगे तो राइट जाएगा। अगर मान लीजिए इसी की तरह हमने अपने ड्रोन के एंटीना को, अपने ड्रोन के कैमरा को इधर कर दिया, ये कैमरा लगा हुआ है, कैमरे को हमने इधर कर दिया और एंटीना को उधर कर दिया, तो अब क्या करेंगे, जब हम आगे की तरफ पुल करेंगे, क्योंकि हेड तो इसका ये है, जब हम इसे आगे की तरफ भेजेंगे तो ये इस तरह से आगे की तरफ आएगा, यानी कि विपरीत दिशा में। तो आपको ध्यान में यही रखना है कि जब भी आप ड्रोन फ्लाई करें, आपके एंटीना और आपके जो ड्रोन का वो कैमरा है वो एक ही साइड में रहे। जब एक ही साइड में रहेगा तो आप बहुत ही अच्छे से ड्रोन फ्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं एंटीना भी एक ही साइड में है और हमारा जो ड्रोन का कैमरा है वो भी वही साइड में है। अब हमें ड्रोन उड़ाना है तो उड़ाने के लिए क्या करना है, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे इमरजेंसी स्टॉप का एक बटन मिल जाता है किसी किसी ड्रोन में। अगर आपका ड्रोन कंट्रोल से बाहर जा रहा है तो आपको टेक ऑफ करना है, वहीं पर आपका ड्रोन लैंड हो जाएगा। और कहीं पर लड़ने जा रहा है, आखिर दीवार है या पेड़ है, लड़ने जा रहा है, ड्रोन की हाइट कम है, तो जब आप इस इमरजेंसी स्टॉप वाले बटन को दबाएंगे तो आपका ड्रोन उसे वहीं का वहीं पर काम करना बंद कर देगा। सारी बटनों को हम एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने जो रिमोट है, रिमोट को अपने ड्रोन से कनेक्ट करना है। सीधा उड़ा कर दिखाएंगे, ज़्यादा समझ में आएगा। कनेक्ट करने के लिए पहले ड्रोन को एक बार बटन दबाना है। यहाँ पर देखिए रेड लाइट ब्लिंक हो रही है, ये देखिए रेड लाइट ब्लिंक करना शुरू हो जाएगी। एंटीना को सीधा कर देना है। अब एक बार अपने थ्रोटल को, जिसे आप ऊपर नीचे यानी कि ऊपर नीचे इसे करते हैं, उसको आगे करना है, फिर नीचे करना है। अब देख रहे हैं अभी तक जो हमारा रिमोट था, सॉरी ड्रोन था, उसका जो लाइट था वो ब्लिंक हो रहा था, लेकिन जब ये कनेक्ट हो गया तो इसका भी जो लाइट है वो ब्लिंक करना बंद कर दिया और इसका भी लाइट ब्लिंक करना बंद कर दिया। देखिए एक ही तरह जलने लगा, यानी कि रिमोट हमारे ड्रोन से कनेक्ट हो चुका है। थोड़ा कैमरा सीधा करते हैं, इसे आगे रखते हैं। अब देखिए, अब जैसे हम ये थ्रोटल है, पहले बता दिए, इससे ऊपर जाएगा। जब हम पहली बार इसे ऊपर करेंगे, अगर इसमें स्प्रिंग लगी हुई है, पहली बार ऊपर करेंगे तो इसमें की लाइट जो है, देखिए पंखे जो है चलने लगेंगे, आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। अब इसे हमें अगर ऊपर ले जाना है तो आपको इसको दोबारा से ऊपर करना है। जितना आप ऊपर करेंगे उतना ये ऊपर जाएगा। फिलहाल भी बंद हो गया। देखिए इसे ऊपर करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर देखिए ये डिस्कनेक्ट हो रहा है, मतलब कि मान लीजिए हमसे कंट्रोल नहीं हो रहा है तो इसके लिए आपको इमरजेंसी स्टॉप का बटन दबा देना है। जैसे आप इमरजेंसी स्टॉप का बटन दबाएंगे तो जो ड्रोन है ऑटोमेटिक जो काम करना है ये बंद कर देगा। इसका जो यहाँ पर देख सकते हैं प्रोपेलर थे हमारे ट्राइपॉड से लड़ने लगे, तो हमने इमरजेंसी स्टॉप का बटन प्रेस किया और ये जो है अपने आप बंद हो गया। अब देखिए इमरजेंसी स्टॉप का आपने इसमें जान लिया क्या करना है, कैसे करना है। क्योंकि देखिए जगह बहुत छोटी है, कैमरे की नज़र में ही इसे आपको उड़ाना है, तो इसके लिए यहाँ पर ढंग से उड़ नहीं पाएगा। तो देखिए फिर समझ लीजिए, इसके बाद हम इसे ग्राउंड में उड़ाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसे करेंगे तो ये ऊपर जाएगा, सॉरी डिस्कनेक्ट हो गया है। इसे फिर से ऑन करके कनेक्ट करते हैं हम। बंद हो गई लाइट, फिर से इसे ऑन करेंगे और रिमोट को भी बंद करके फिर से ऑन करेंगे। अब आप देख रहे हैं, ये देखिए ये जो हमारा ड्रोन है ये कनेक्ट हो गया है। अब देखिए फिर से आपको ये बता रहे हैं, जैसे आप इसे ऊपर करेंगे तो इसमें की पंखुड़ियाँ नाचने लगेंगी और ये ऊपर की तरफ जाएगा। क्योंकि रात है बहुत तो अभी हम उड़ाएंगे नहीं, इसे देख सकते हैं बहुत ही रात है, घनी रात है, तो इसे नहीं उड़ाएंगे अभी। अब आप देख सकते हैं ऊपर होने लगी। अब जैसे हम और ऊपर करेंगे ये जो है ये देखिए ऊपर आने लगा। अब ऐसे ऊपर जाएगा, दाएं बाएं करने के लिए आपको बता ही दिया कि हेड और एंटीना एक साथ में आना चाहिए। तो बस अब देखिए इसको हम करते हैं फ्लाई ऊपर, पर रिमोट हम आपको नहीं दिखा पाएंगे। ऊपर फ्लाई करते हैं, देख लीजिए इसे हम फ्लाई, फ्लाई कैसे करते हैं, यानी उड़ाते कैसे हैं। चलो क्या?